Hello everyone, Vedic maths Vedic maths के आज के इस session में हम देखेंगे कि कैसे आप किसी भी three digit number का square फाइव सेकेंड्स में कैलकुलेट कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल 114 का square, जी हाँ, आप डायरेक्टली लिख पाएंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का session, how to find square of any three digit number in five seconds. Suppose आपको कोई नंबर है 107, उसका square आपको निकालना है, तो डायरेक्ट आंसर आप कैसे लिखेंगे? तो इसके पहले मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है कि लास्ट वीडियो में मैंने टू digit number का square, जी हाँ 47 का square, इसकी ट्रिक रिलीज की थी, वो वीडियो आप जरूर देखिएगा ऊपर आई बटन में। तो आइए आज के इस session में हम फोकस करेंगे square of any three digit number. Suppose हमें 107 का square निकालना है, तो सबसे पहले हम फाइंड आउट करेंगे कि 107 किस नंबर के क्लोजर है। जनरली हम 100 चूज करते हैं, तो बेस नंबर एक चूज करेंगे 100, और हम कैलकुलेट करेंगे कि 107 100 से कितना बड़ा है, मीन्स 107 माइनस 100 दैट इज 7। तो जो 7 आया उसको आप 107 में ऐड कर देंगे। जब आप इसको ऐड करेंगे 107 में तो आपको आंसर मिलेगा 114, और फिर ये जो नंबर आपने ऐड किया 7, इसका square कर देंगे 49। यही आपका आंसर है 11449। देखिए इतना सिंपल है three digit number का square. तो सपोज एक दूसरे एग्जांपल से आपको एक्सप्लेन करता हूँ। कोई एक नंबर हम पिक करते हैं, फॉर एग्जांपल हम चूज करते हैं 114। 114 का square हमें कैलकुलेट करना है, तो इसके लिए 114 किस नंबर के क्लोजर है? 100, तो हम बेस चूज करेंगे 100, और ये जो गिवन नंबर है 114, ये 100 से कितना बड़ा है? 114 माइनस 100 मतलब 14। तो आप 14 को गिवन नंबर 114 में ऐड कर दीजिए, इससे आपको मिलेगा 128, और फिर आप 14 का square कर दीजिए 196। बट यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, देखिए जो बेस नंबर है 100 उसमें दो जीरोज हैं, और square जो आपको 14 का मिला वो three digit number मिला, तो दो जीरो होने के कारण आपको टू डिजिट ही रखना है, तो इस वन को आप इसमें कैरी कर दीजिए, मतलब आप वन इसमें ऐड कर दीजिए। तो 128 में जब आप वन ऐड करेंगे तो आंसर आएगा 129, और यहाँ पे लेफ्ट आउट रहेगा 96, तो ये आपका आंसर है 12,996। तो ऐसे मैं कुछ क्वेश्चंस आपको प्रैक्टिस के लिए दे रहा हूँ, ये क्वेश्चंस आप ज़रूर करिएगा और इसके आंसर्स आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करिएगा। और नेक्स्ट वीडियो में हम प्लान कर रहे हैं कि कैसे ऐसे डिफिकल्ट नंबर का square रूट आप डायरेक्टली लिख सकते हैं। तो ये नेक्स्ट session में हम कवर करेंगे how to find square root of very big perfect square numbers. आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा और बने रहिए Scholars World के साथ। Thank you.